हेलो फ्रेंड्स, मैं ARTI YADAV आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करती हूँ और इसी के साथ साथ आप सभी को गुड मॉर्निंग। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा स्वस्थ होंगे, अच्छे से अपनी पढ़ाई अपने घर पर कर रहे होंगे। हम आपसे एक बात बोलना चाहती हूँ कि आप लोग बेवजह घर से बाहर ना निकलें। आपको देख रहे होंगे कि इस टाइम कोरोना वायरस है वो पिछली साल से इस साल पूरी ताकत पर है, यानी बहुत ज़्यादा फैल रहा है, बहुत ज़्यादा पेशेंट भी रोजाना आ रहे हैं। तो आप लोग बेवजह से घर पर, घर से बाहर ना निकले। निकलना भी आपका कोई काम है घर से बाहर तो मास्क, सैनिटाइजर, ग्लव्स व्लव्स पहन के अच्छे से जाइए और बेवजह से आपको बाहर नहीं निकलना है, ठीक है। घर पर अच्छे से, ये आपके पास टाइम है, अच्छा, ए, बहुत अच्छा टाइम है, घर पर रहकर आप अच्छे से पढ़ाई भी कर सकते हो। अच्छे से पढ़ाई कीजिए, घर पर रहिए। यदि आपका मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है तो आप लोग, आपके पास फ़ोन भी है, टीवी है सबके घर पर, अच्छे से अपना टाइम घर पर बैठकर व्यतीत कीजिए, ठीक है। तो घर से बाहर न निकले। हमारे यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा फीवर सभी को आ रहा है, तो आप लोग घर से बाहर नहीं निकलिए। निकलना है तो मास्क, सैनिटाइजर पहनकर जाइए प्लीज़, ठीक है। चलिए आज के क्वेश्चंस पर बात करते हैं। आज के क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लास नंबर तेरह है ये हमारी एक हज़ार क्वेश्चंस की हमारी जो सीरीज चल रही है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के क्वेश्चंस की, तो तीनों के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे इस वीडियो में। और आज के वीडियो में आप बहुत कुछ नया सीखने को भी मिलेगा, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। आज के जो बायोलॉजी क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो लगातार हमारे साथ बने रहना और साथ में नोटबुक लेकर जरूर बैठे, जिससे हम जो भी पॉइंट आपको बताएं उसे उस पर नोट डाउन करते हुए आपको चलना होगा। तो लगातार हमारे साथ बने रहना। यदि आप अभी अभी हमसे न्यू जुड़ रहे हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ऑल पर क्लिक जरूर करें, जिससे हम जो भी वीडियो डालें आपके पास तुरंत हमारा नोटिफिकेशन पहुंच जाए। अभी तक वीडियो को आपने लाइक ना किया हो, भूल गए हो, तो प्लीज इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दें। चलिए तो क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। तो देखिएगा आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन से आपको चार पांच क्वेश्चन एक्स्ट्रा सीखने को मिलेंगे और जो बहुत ज़्यादा आपके एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट भी है। तो सभी क्वेश्चंस को नोटबुक पे नोट डाउन करते हुए आप लोगों को चलना होगा, ठीक है। हम यहाँ पर लिखते जाएंगे, आप उस पर नोट डाउन करते चलना। क्वेश्चन नंबर आज का फर्स्ट है हमारा, प्रलाव जड़ किस पादप में पाई जाती है? प्रलाव जड़ें जो है वो किस पादप में पाई जाती है? अच्छा क्वेश्चन है। ये जो जड़ें हैं वो साइकस में कि पाइनस में कि लाइकोपोडियम में या इनमें से कोई नहीं। तो जो प्रलाव जड़ें होती है, देखो उसे बताने से पहले हम आपको कुछ पॉइंट इंपोर्टेंट बता दें पहले, ठीक है।
तो देखिएगा, सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम क्या है? तो देखो, लाइकोपोडियम है वो एक टेरिडोफाइटा का सदस्य है। यदि आपसे पूछा जाए कि लाइकोपोडियम है वो किस फाइट में आता है, किस का यानी सदस्य है, तो ये टेरिडोफाइटा में आता है। किस में आता है? टेरिडोफाइटा का सदस्य है। और इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो कीटनाशक के रूप में किया जाता है। कीटनाशक, कीड़ों मकोड़ों को मारने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? लाइकोपोडियम का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये लाइकोपोडियम से आप पूछ, आपसे पूछा जा सकता है कि लाइकोपोडियम किस जगत में आता है, तो आप किसमें आता है? टेरिडोफाइटा में आता है। ठीक है, अब बात करते हैं कि प्रलाप जड़ें किस पादप में पाई जाती है। तो ये प्रलाप जड़ें जो होती है वो साइकस में पाई जाती है। किस में पाई जाती है? साइकस के पादप में पाई जाती है। अब बात करते हैं साइकस पर। ठीक है, अब सबसे पहले हम आपको बता देते हैं साइकस है क्या, साइकस किसमें आता है? तो साइकस है वो अनावृत बीजी पौधा है। कैसा पौधा है? अनावृत बीजी का मतलब है जिम्नोस्पर्म, अनावृत बीजी। जो साइकस है वो एक प्रकार का कैसा पौधा है, किसमें आता है? तो ये अनावृत बीजी यानी जिम्नोस्पर्म में आता है। पहला पॉइंट तो ये हो चुका आपका। अब बात करते हैं साइकस में कौन सी जड़ें पाई जाती है, तो प्रलाप जड़ें पाई जाती है। एक बात यहाँ पर और दूसरी है कि जो साइकस की जड़ें हैं उनमें एक नील हरित शैवाल पाया जाता है, साइनोबैक्टीरिया पाया जाता है, उसका नाम क्या है? साइकस जो होता है उसकी जड़ों में प्रलाप जड़ें तो हैं उसमें, उसके साथ साथ उसमें कुछ नील हरे शैवाल पाए जाते हैं, वो क्या है, कौन कौन से, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो साइकस के जो होता है उसकी जड़ों में जो साइनोबैक्टीरिया पाया जाता है उनका नाम है नो स्टॉक एनाबीना। नोटबुक में नोट डाउन कर लेना अच्छे से। साइकस की जो जड़ें होती हैं उनमें कौन सा नील हरे शैवाल पाया जाता है, तो नो स्टॉक एवं एनाबीना, एनाबीना, ये दो आपके नील हरे शैवाल पाए जाते हैं किसकी जड़ों में? साइकस की जड़ों में। साइकस की जड़ों में दो शैवाल पाए जाते हैं, नो स्टॉक और एनाबीना। ठीक है, ये क्या है? दोनों साइनोबैक्टीरिया है। एक पॉइंट क्लियर हो चुका। अब बात करते हैं जो साइकस है उसका प्रयोग कहाँ किया, क्या करने में किया जाता है, तो साइकस से साबूदाना प्राप्त किया जाता है। क्या प्राप्त किया जाता है? आपने साबूदाना सुना होगा, खाने के उपयोग में लिया जाता है, तो साइकस से साबूदाना प्राप्त किया जाता है। जबकि पाइनस की यदि बात कर ली जाए तो पाइनस भी आपका एक अनावृत बीजी पौधा है। साइकस पाइनस ये दोनों ही आपके अनावृत बीजी पौधा है। और पाइनस से आपका क्या प्राप्त किया जाता है, तो पाइनस से तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है। क्या प्राप्त किया जाता है? तारपीन का तेल। तारपीन का तेल है वो पाइनस से प्राप्त किया जाता है। और इसका प्रयोग है वो आपके साइकस पाइनस, इनका प्रयोग सजावट के रूप में भी किया जाता है। यदि आपसे पूछा जाए क्या पाइनस का प्रयोग सजावट के रूप में किया जाता है, तो हाँ, पाइनस का प्रयोग है वो सजावट के रूप में किया जाता है। साइकस से क्या प्राप्त किया जाता है, तो आपका साबूदाना प्राप्त किया जाता है। ठीक है, जो भी पॉइंट हम आपको बता रहे हैं उन्हें अच्छे से नोटबुक पे नोट डाउन करते हुए चले। अब एक पॉइंट यहाँ से और पूछा जाता है, क्या वो आपका जो साइकस है, साइकस आपका हुआ और आपका एक गिंगो बाइलोबा, एक सुकुआ, सिकुआ नाम आपने सुना होगा, सिकुआ, सिकुआ ये भी अनावृत बीजी में आता है। तो इनको क्या कहा जाता है? जीवित जीवाश्म कहा जाता है। साइकस को जीवित जीवाश्म के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से? जीवित जीवाश्म के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? जीवित जीवाश्म, जीवित जीवाश्म के नाम से भी इसे जाना जाता है। किसे? साइकस को। और सिकुआ, सिकुआ नाम का जो पेड़ है, पादप है, और गिंगो बाइलोबा, हम यहाँ पर लिखे देते हैं, आप नोटबुक पे नोट डाउन करना, गिंगो बाइलोबा, गिंगो बाइलोबा, ये दो तीन पादप हैं आपके, कौन कौन से? गिंगो बाइलोबा, साइकस और एक आपका सिकुआ। ये तीनों पादपों को जीवित जीवाश्म कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इनके साथ के जीवित जीवाश्म क्यों है? जीवित तो ये अभी तो है जीवित, लेकिन इनके साथ के जो पादप थे वो खत्म हो चुके, तो इसलिए इनको क्या कहा जाता है? जीवित जीवाश्म के नाम से भी जाना जाता है। तो ये चार पांच पॉइंट थे जो आपके किससे संबंधित थे? साइकस और पाइनस और लाइकोपोडियम से संबंधित थे। ठीक है, तो प्रलाप जड़ें कहाँ पाई जाती है? तो प्रलाप जड़ें जो होती है वो साइकस में पाई जाती है। और साइकस की जड़ों में यदि आपसे पूछा जाए कि कौन सा नील हरित शैवाल यानी साइनोबैक्टीरिया पाया जाता है, तो इसकी जड़ में नो स्टॉक और एनामीना नाम के दो नील हरित शैवाल भी पाए जाते हैं। ठीक है, अच्छे से याद कर लेना। साइकस से क्या प्राप्त किया जाता है? तो साइकस से साबूदाना प्राप्त किया जाता है। और ये दोनों कैसे पादप है? तो ये साइकस पाइनस है वो एक प्रकार के अनावृत बीजी पादप है। ओके, चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसका कौन सा ऑप्शन ठीक है? ऑप्शन नंबर जो ए है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन BIOLOGY का अच्छा क्वेश्चन है। ब्रायोफाइटा को किसके बीच की कड़ी माना जाता है? ब्रायोफाइटा को किसके बीच की कड़ी माना जाता है? तो देखो सबसे पहले बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तीन पॉइंट हम आपको यहाँ से बताएंगे जो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। ब्रायोफाइटा को किसके बीच की कड़ी माना जाता है? तो इसे थैलोफाइटा और टेरिडोफाइटा के बीच की कड़ी माना जाता है। किसके बीच की कड़ी माना जाता है? थैलोफाइटा और टेरिडोफाइटा के बीच की कड़ी माना जाता है। इसमें टेरिडोफाइटा के भी लक्षण पाए जाते हैं, कुछ लक्षण थैलोफाइटा के भी पाए जाते हैं। ये फाइट जो ब्रायोफाइटा, टेलोफाइटा, ये हम आपको पादप जगत में अच्छी तरीके से बहुत ही डिटेल से समझाने वाले हैं, तो हमारे साथ लगातार आप लोग बने रहना। ठीक है, हमारी कोशिश यही रहेगी कि आपकी तैयारी है वो बहुत ही बेहतरीन करा दे, जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन एक भी ना छूटे, हम जो भी कराएं आपके एग्जाम में पूछा जाए वो क्वेश्चन। ठीक है, तो ब्रायोफाइटा है वो क्या है? थैलोफाइटा और टेरिडोफाइटा के बीच की कड़ी कहा जाता है। दूसरा पॉइंट यहाँ से बनता है आपका कि ब्रायोफाइटा को एक नाम और है, ब्रायोफाइटा जो है उसका एक नाम है, उसे पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। ब्रायोफाइटा को पादप जगत का पूछा जाता है कि पादप जगत का उभयचर किसे कहा जाता है, तो पादप जगत का जो उभयचर है वो आपका ब्रायोफाइटा को कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसके जो पादप है वो जल में भी रहते हैं और थल में भी रहते हैं। जल और थल दोनों जगह पर पाए जाते हैं, इसलिए इसे उभयचर कहा जाता है। ब्रायोफाइटा के जो पादप, उसमें जो पादप आते हैं वो जल में भी रहते हैं और थल में भी रहते हैं, इसलिए इसे पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। ठीक है, तो ये दोनों पॉइंट अच्छे से नोट डाउन करना। एक क्वेश्चन और यहाँ से अच्छा पूछा जाता है कि ब्रायोफाइटा का जो नर जननांग है, यानी मेल जो पार्ट है, उसे क्या कहा जाता है? तो ब्रायोफाइटा के जो नर जननांग है, नर जननांग, नर जो जननांग होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे पुधानी कहा जाता है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, अच्छा क्वेश्चन है। पुधानी क्या कहा जाता है? सॉरी वो साफ हो गया, पुधानी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पुधानी। ब्रायोफाइटा के नर जननांग को पुधानी कहा जाता है। यदि यही आपसे पूछा जाए कि मादा भाग को क्या कहा जाता है, तो मादा भाग को स्त्रीधानी कहा जाता है। आप स्त्री से समझ सकते हो, स्त्री धानी, ये तो आपको याद हो जाएगा। मादा भाग को क्या कहा, स्त्री लगा इसमें तो स्त्री धानी कहेंगे, और नर जननांग को क्या कहेंगे, तो पुधानी कहते हैं। तो ये क्वेश्चन अच्छे से नोट डाउन कर लेना। अब बात करते हैं ब्रायोफाइटा किसके बीच की कड़ी माना जाता है, तो ब्रायोफाइटा को थैलोफाइटा और टेरिडोफाइटा के बीच की कड़ी माना जाता है, इसे पादप जगत का उभयचर भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अच्छे क्वेश्चन है आज के, तो लास्ट तक हमारे साथ जरूर बने रहना। कोई नाव जल में नहीं डूबेगी यदि वह पानी हटाती है। कोई नाव जल में नहीं डूबेगी यदि वह पानी हटाती है अपने किसके बराबर, आयतन के बराबर, भार के बराबर, या पृष्ठभाग के बराबर, या घनत्व के बराबर। किसके बराबर वह पानी हटाए जिससे वह ना डूबे? तो इसका आंसर क्या होगा, आपको समझ में क्वेश्चन आ चुका होगा अच्छी तरीके से। तो देखिएगा, कोई नाव जल में नहीं डूबेगी यदि वह अपनी पानी हटाती किसके बराबर, तो यदि वह भार के बराबर अपना पानी हटाती है तो वह नाव कभी भी नहीं डूबेगी। तो ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। लेकिन यह नियम है किसका, यह ऐसा किसने कहा है? ये जो नियम है वो आर्किमिडीज का उत्प्लवन सिद्धांत है। उत्प्लवन प्लवन सिद्धांत, आर्किमिडीज नाम के जो वैज्ञानिक थे उन्होंने एक सिद्धांत दिया था, उत्प्लावन सिद्धांत। उत्प्लावन प्लावन सिद्धांत। आर्किमिडीज का उत्प्लावन सिद्धांत कहता है यदि कोई वस्तु अपने भार के बराबर जल को विस्थापित करती है तो वह जल में कभी तैरती रहेगी, यानी कभी भी नहीं डूबेगी। यानी आर्किमिडीज का कहना है, आर्किमिडीज ने एक सिद्धांत दिया था उत्प्लावन सिद्धांत, वो क्या था यदि आपसे पूछा जाए तो आप बता सकते हो, यदि कोई वस्तु अपने भार के बराबर, यदि कोई वस्तु अपने भार के बराबर जल को विस्थापित करती है तो वह जल में तैरती ही रहेगी, कभी भी डूबेगी नहीं। तो ये जो सिद्धांत है वो किसने दिया था, आर्किमिडीज नाम के वैज्ञानिक ने दिया था। उन्होंने कहा था कि यदि कोई वस्तु अपने भार या अपने भार के बराबर जल को विस्थापित करती रहेगी तो वह कभी भी नहीं डूबेगी, इसलिए भार के बराबर। तो कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, तो ये किसका सिद्धांत है? आर्किमिडीज का उत्प्लावन सिद्धांत है, थ्योरी है। ठीक है, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी लटके हुए कालीन को जब छड़ी से पीटा जाता है तो धूल के कण उससे बाहर निकल जाते क्यों? किसी लटके हुए कालीन को जब छड़ी से पीटा जाता है तो धूल के कण उससे बाहर निकल जाते, ऐसा क्यों है? जड़त्व के कारण, छड़ी के गति के कारण, पृष्ठीय भार के कारण या धूल कणों में सघनता के कारण? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? जड़त्व के कारण। किसके कारण? जड़, जड़त्व के कारण। आपने जड़त्व का नियम सुना होगा, जो न्यूटन का प्रथम नियम है उसे जड़त्व का नियम कहा जाता है। न्यूटन का जो प्रथम नियम है उसे जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। उसका इसका मतलब क्या है? जब कोई वस्तु विरामावस्था में है तो वो विरामावस्था में रहेगी जब तक उस पर बाह्य बल न लगाया जाए, और कोई वस्तु यदि गतिमान अवस्था में तो गतिमान अवस्था में रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। तो इसे ही हम कहते हैं जड़त्व का नियम। क्या कहते हैं इसे हम? जड़त्व का नियम या न्यूटन का प्रथम नियम। ठीक है, तो देखिएगा, देखिएगा ऐसा क्यों होता है कि कोई जो छड़ी है यानी कोई कालीन है उस पर धूल के कणों से बाहर क्यों निकल जाते हैं? तो इसका जो कारण है वो क्या है? देखो कोई यदि कालीन है वो पहली बात तो जब लटकी हुई है तो वह विरामावस्था में है। किस अवस्था में? विरामावस्था में। और जैसे ही उस पर हम उसे छड़ी से पीटते हैं तो वह गतिमान अवस्था में, और जैसे ही उस पर हम बल लगाते हैं तो वह किस अवस्था में आ जाती है? तो वह हमारी गतिमान अवस्था में आ जाती है। गतिमान अवस्था में जैसे ही आती है तो उसमें जो भी धूल के कण होते हैं वो आपके बाहर निकल आते हैं। तो कोई, कोई भी जो यदि कालीन है, कोई कुछ भी है, उसमें धूल के कण निकालना है तो वह किस अवस्था में, किस अवस्था के कारण बाहर निकल आते हैं, किसके कारण? तो वह जड़त्व के कारण बाहर निकल आते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। न्यूटन का जो प्रथम नियम है उसे जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है बहुत ही, और यहाँ से आपके एग्जाम जो सीपी नेट एग्जाम है वहां से क्वेश्चन पूछा भी गया था। सीपी नेट 2017 में यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया था, वो अभी हम आपको बता रहे हैं, तो लगातार हमारे साथ बने रहना, अच्छे से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। तो सूची वन और सूची सेकेंड को आपको मिलाना है। ठीक है, तो सूची वन सूची सेकेंड को मिलाना है। सबसे पहले आपको दिया लाउड स्पीकर। लाउड स्पीकर क्या करता है? तो लाउड स्पीकर आपको पता होगा, लाउड स्पीकर जो होता है वो विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। किसे? विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। ये किसका काम होता है? लाउड स्पीकर का काम होता है। तो आपका सबसे पहले क्या होगा? टू। ठीक है, अब बात करते हैं डायनामो। यही क्वेश्चन आपके सीपी नेट 2017 में पूछा गया था। सीपी नेट 2017 में आपका पूछा गया था डायनामो है वो किस ऊर्जा जो उसका रूपांतरण है वो क्या होता है। डायनामो एक प्रकार की युक्ति है, यंत्र है। ये जब इसका ये किसके ऊर्जा का जो रूपांतरण है वो कैसे करता है, कैसे चेंज, क्या चेंज होता है इसमें। तो डायनामो जो होता है वो क्या करता है, ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज करता है। किसमें? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में जो चेंज करता है वो डायनामो करता है। यही क्वेश्चन है आपसे पूछा जाए कि विद्युत मोटर क्या करता है, ये तुरंत उल्टा हो जाएगा। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में जो बदलता है वो विद्युत मोटर का काम होता है। किसका काम होता है? विद्युत। और ये दोनों कंफ्यूज वाले क्वेश्चन है। कैसे क्वेश्चन है? बहुत ही कंफ्यूज कर देते हैं जब एग्जाम में हमको मिलते देखने को तब, क्योंकि उल्टा है तुरंत। डायनामो जो होता है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, जबकि विद्युत मोटर जो होता है वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। ठीक है, अब बात करते हैं बाष्प इंजन क्या करता है। तो बाष्प इंजन जो होता है वो ऊष्मीय ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में बदलता है। तो टू थ्री वन। अब बचा क्या? फोर। जलता हुआ जो कोयला होता है वो रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदलता है। जो जलता हुआ कोयला होता है वो क्या करता है? रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदलता है। तो टू थ्री वन फोर आपका ये कोड बन के तैयार होगा। यदि यही ऑप्शन नंबर जो भी होता हम यहाँ पर टिक कर देते। तो मेन बात है कि आपको ये अच्छे से पता होना चाहिए कि लाउड स्पीकर क्या करता है, किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में चेंज करता है। और ऊर्जा वैसे भी कभी न नष्ट होती है न उत्पन्न की जा सकती है, एक रूप से दूसरे रूप में बदली जा सकती है। ये ऊर्जा संरक्षण का नियम है। ठीक है, तो लाउड स्पीकर क्या करता है आपको पता चल गया। डायनामो वाला ये क्वेश्चन आपके पूछा गया था, तो आगे आपको इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन मिल सकता है। तो इनसे संबंधित जो भी क्वेश्चन होंगे हम आपको कराएंगे, और आपके पास ये जो क्वेश्चन हो उनको देखते हुए अच्छे से रिवाज करते हुए आपको चलना होगा। कभी भी कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। चलिए, तो इसका कोड आपको पता चल गया। ठीक है, तो अच्छे से नोटबुक पे नोट डाउन कर लेना। लाउड स्पीकर जो होता है आपका विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है, डायनामो जो है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, बाष्प इंजन है वो ऊष्मीय ऊर्जा को, ऊष्मीय ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में बदलता है, और जो आपका जलता हुआ कोयला है वो रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यदि किसी तौलियों को, तौलिए के एक सिरे को पानी में डुबोया जाता है तो दूसरे सिरे तक पानी अपने आप पहुंच जाता है, ऐसा किसके कारण संभव है? बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको शायद पता भी हो इसका आंसर। केशकात्व प्रभाव के कारण, सैन्यता के कारण, पृष्ठ तनाव के कारण, इनमें से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट था इसलिए हम आपके लिए लेकर आए हुए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। तो किसी तौलिए के एक सिरे को पानी में डुबोया जाता है तो दूसरा सिरा क्यों भींग जाता है उसका, ऐसा क्या है उसके? तो केशकात्व प्रभाव के कारण। किसके कारण? केशकात्व प्रभाव के कारण आपका होता है ऐसा। तो ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। कौन सा? केशकात्व प्रभाव के कारण ऐसा होता है। आपने जो खेतों, जो खेत होते हैं, फील्ड होते हैं, उनमें जो पानी जब जो जैसे ही पानी बरसता है तो बरसने के बाद उसे जोत दिया जाता है। तो क्यों ऐसा? क्योंकि पानी है वो केश कात्व के कारण अंदर चला जाए, ठीक है। तो ये क्या है? केश कात्व। आपने एक लाइंटिन का उदाहरण सुना होगा, जो लाइंटिन होती है उसमें ऊपर जो तेल जाता है वो किसके कारण जाता है? तो वो भी केश कात्व के कारण जाता है। किसके कारण जाता है? केश कात्व प्रभाव के कारण। लाइंटिन में जो ऊपर तेल जाता है वो किसके कारण जाता है? केश कात्व प्रभाव के कारण जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो असमान आकार के युग्मकों का संलयन कहलाता है। ये जो क्वेश्चन है वो एनसीईआरटी क्वेश्चन है, एनसीईआरटी एग्जांपल है और अच्छा क्वेश्चन है। दो असमान आकार के युग्मकों का संलयन क्या कहलाता है? दो असमान आकार के युग्मक यानी गैमीट का जो संलयन है वो क्या कहलाता है? विषम युग्मता, समयुग्मता, असमयुग्मता या प्राणी युग्मता? तो यहाँ पर जो आंसर दिया था उन्होंने वो असम युग्मता दिया था। ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। दो असमान आकार के युग्मकों का जो संलयन है वो असम युग्मता कहलाता है। क्या कहलाता है? असम युग्मता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से प्राणी समूहों में से किस एक से चार कक्षीय हृदय पाया जाता है? निम्नलिखित में से प्राणी समूहों में से किस एक में चार कक्षीय हृदय पाया जाता है? यानी चार कक्ष, चार चेम्बर किसमें है? ऐसा कौन कौन से प्राणी इनमें है जिनमें चार चेम्बर पाए जाते हैं, फोर चेम्बर पाए जाते हैं? तो सबसे पहले देखो हम बात करते हैं फोर चेम्बर किस किस में पाए जाते हैं। तो देखिएगा एक एक ऑप्शन हम इसका हटाते हैं। कैसे हटाएंगे? देखो एम्फीबियन प्राणी जो उभयचर प्राणी होते हैं उनमें जो हृदय होते हैं वो कितने होते हैं, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। तो एम्फीबियन प्राणी जो उभयचर प्राणी होते हैं उनमें जो हृदय होते हैं वो तीन हृदय, त्रिकोष्ठी होता है। उसका जो हृदय होता है वो त्रिकोष्ठी होता है। जितने भी उभयचर होंगे, जितने भी उभयचर होंगे जो जल और थल दोनों जगह पर रह रहे होंगे, उनका जो हृदय होता है वो त्रिकोष्ठी होता है। त्रिकोष्ठी में दो इसके आलिंद होते और एक निलय होता है। दो आलिंद होते और एक क्या होता है? निलय होता है। तो ये त्रिकोष्ठी होगा। सरीसृप की बात करते हैं तो जितने भी स्तनधारी होते हैं, सरीसृप सॉरी जितने भी सरीसृप होते हैं उन सभी में भी तीन कोष्ठी हृदय होता है। उभयचर की बात कर लो चाहे आप सरीसृप की बात कर लो, जो रेंगने वाले प्राणी होते हैं उनके अंदर कैसा होता है? तीन हृदय पाए जाते हैं। कितने पाए जाते हैं? तीन हृदय। तो ये ऑप्शन हमारा होगा नहीं। बात करते हैं मगरमच्छ, छिपकली और स्तनधारी। मगरमच्छ, पक्षी और स्तनधारी। पक्षी जो होते हैं ये स्तनधारी में आते हैं तो इनके में चार हृदय पाए जाते हैं लेकिन इनमें नहीं है। अब बात करते हैं मगरमच्छ, छिपकली और स्तनधारी। तो मगरमच्छ जो होता है इसमें भी चार पाए जाते हैं। छिपकली है जो आपकी छिपकली है, इसमें ये छिपकली आपकी सरीसर्प है, तो इसमें तीन हृदय होंगे, क्योंकि जो छिपकली है वो रेंगती है, तो इसमें कितने हृदय होंगे? तीन होंगे, तो ये भी ऑप्शन आपका नहीं होगा। मगरमच्छ, छिपकली, कछुआ, इसकी बात करते हैं तो छिपकली फिर इसमें आ गई, तो ये भी आपका ऑप्शन नहीं होगा क्योंकि ये सरीसर्प है। और कछुआ जो है वो आपका उभयचर है, तो इसमें भी तीन हृदय होंगे। छिपकली, स्तनधारी और पक्षी, छिपकली, स्तनधारी और पक्षी। तो देखिएगा यहाँ पर हमने थोड़ा हमने ऑप्शन है वो गलत लिख दिए, एक ऑप्शन यहाँ पर गलत आपका लिख गया है, इसलिए आपका आंसर यहाँ पर थोड़ा गलत हो सकता था, मुझे याद आ गया। यहाँ पर जो आपका चौथा ऑप्शन दिया है वह छिपकली की जगह पर, यदि छिपकली ये कर देते तो सभी में छिपकली, तो ये तो कोई ऑप्शन नहीं सही होगा फिर तो। छिपकली एक सरीसर्प है और सरीसर्प जो होगा तो उसमें तीन हृदय होंगे, तो आपका स्तनधारी जितने भी होते उन सभी में चार हृदय होंगे, पक्षी जो होता है उसमें भी चार हृदय होते, लेकिन जो आपका यहाँ पर छिपकली की जगह पर आप लोग मगरमच्छ कर लेना, मगरमच्छ, स्तनधारी और पक्षी, ये तीनों में ही चार हृदय पाए जाते हैं। कितने कक्ष होते हैं? हृदय होता है वो फोर चेम्बर युक्त होता है, और जो छिपकली है उसमें कितने होते हैं? तीन होते हैं, क्योंकि छिपकली है वो एक प्रकार का सरीसर्प है, और एम्फीबियन प्राणी जितने भी उभयचर प्राणी हैं उन सभी में भी तीन हृदय पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आप थोड़ा सही कर ले, मुझ पे मिस्टेक हो गई यहाँ पर। यहाँ आप छिपकली की जगह पर मगरमच्छ कर लेना, क्या कर लेना? छिपकली की जगह पर मगरमच्छ कर लेना, और ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, आपको समझ में अच्छी तरीके से आ गया होगा किन किन में चार हृदय पाए जाते हैं और किन में तीन हृदय पाए जाते हैं, हार्ट। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा यहाँ पर राइट होगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एसटी एसिटेबुलेरिया एक है, एसिटेबुलेरिया क्या है एक? तो देखो एसिटेबुलेरिया जो है वो एक प्रकार का शैवाल होता है, पहली बात तो एक प्रकार का क्या होता है? शैवाल होता है। और कैसा शैवाल होता है? तो एक कोशिकी हरा शैवाल होता है। कैसा होता है? एक कोशिकी हरा शैवाल होता है। यहाँ पर एक कोशिकी हरी शैवाल, एक कोशिकी बहु बहुकोशिकी हरी शैवाल, एक कोशिकी लाल शैवाल, इनमें से कोई नहीं। तो आप याद रखें जो एसिटेबुलेरिया एक प्रकार का शैवाल होता है, उसमें भी यदि आपसे पूछा जाए किस प्रकार का है, तो एक कोशिकी हरी शैवाल होता है, एक कोशिका से मिलकर यानी यूनिसेलुलर होता है। आपसे पूछा जा सकता है कि एक कोशिकी हरी शैवाल का नाम बताइए, तो आप क्या बताओगे? एसिटेबुलेरिया। क्या बताओगे? एसिटेबुलेरिया। तो ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आतिशबाजी में हरा रंग किस पदार्थ की उपस्थिति के कारण होता है? आतिशबाजी में जो हरा रंग है वो किस पदार्थ की उपस्थिति के कारण होता है? बेंजीन, बेरियम, जिनोन, हाइड्रोजन। तो आप याद कर लें बेरियम के कारण होता है। किसके कारण होता है? बेरियम के कारण होता है। ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा।
आपको क्या बताना होगा, जीनोन से संबंधित जो भी इंपोर्टेंट पॉइंट हो, जीनोन से संबंधित एक्स ई जो जीनोन है इससे संबंधित जो भी पॉइंट इंपोर्टेंट है आपको सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने होंगे। और बेरियम का परमाणु क्रमांक और बेरियम का परमाणु भार, इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है और इसका परमाणु भार कितना होता है, ये दोनों आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने होंगे। और जीनोन से संबंधित जो भी पॉइंट है आपको सभी बताने। देखिए सबसे अच्छा सबसे राइट आंसर कौन देता है, ठीक है, जो सबसे अच्छा सबसे राइट आंसर देगा उसी का हम नेक्स्ट वीडियो में नाम लेकर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, विलयन का पीएच मान क्या है? एक विलयन को ये जिसका लाल लिटमस पेपर को वह नीला कर देता है तो वह विलयन कैसा, कैसा सॉल्यूशन है, तो उसका पीएच मान क्या हुआ? तो देखो सबसे पहले बात करते हैं, बहुत ही अच्छी ट्रिक से हम आपको बताएंगे, कभी आप जिंदगी में नहीं भूलोगे। लाल लिटमस को नीला कौन करता है, पहली बात तो आपको याद होगा भी, आप भूल भी सकते हो, कैसे याद करोगे? तो लाल लिटमस को जो नीला करता है वो क्षार करता है, जो बेस होते हैं उनका काम होता है ये लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं, ये इसकी पहचान है। क्षार यदि आपको पहचानना है कौन क्षार है कौन अम्ल है तो कैसे पहचानोगे? तो ये लाल लिटमस पेपर को नीला कर दिया जाता है तो वह क्या होता है, हमारा क्षार होता है। कैसे याद करोगे? तो एक ट्रिक है हमारी, छालनी। क्या ट्रिक है? छालनी। छालनी एक ट्रिक है, इससे आप याद कर सकते हो। छालनी, छा से क्षार, ला से लाल और ना से नीला, यानी कि क्षार जो होते हैं वो लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि अम्ल, अम्ल क्या करते हैं, तो अम्ल जो होते हैं वो नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं। अब कैसे याद करोगे? तो इसकी भी एक ट्रिक है, अनिल। क्या ट्रिक है? अनिल। अनिल नाम याद कर लेना, आ से अम्ल, ना से नीला, ला से लाल, यानी अम्ल जो होते हैं वो नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं। और लिटमस पेपर किससे प्राप्त किया जाता है? तो ये लाइकेन से प्राप्त किया जाता है, जिसका नाम है रोसेला। रोसेला नाम की एक लाइकेन होती है जिससे लाइक लिटमस पेपर को प्राप्त किया जाता है। हमने आपको बताया हुआ है पिछली वीडियो में, ठीक है, आपको पता भी होगा लिटमस पेपर किससे प्राप्त किए जाते हैं, तो ये लाइकेन से प्राप्त किए जाते हैं, जिसे कवक और शैवाल के बीच की कड़ी माना जाता है। तो आपको पता चल गया होगा क्षार क्या होते हैं, क्षार लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं और अम्ल जो होते हैं वो नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं। अब क्वेश्चन क्या पूछा गया, तो ये छालनी और अनिल दो ट्रिक आप अच्छे से याद कर लेना, कभी भी जिंदगी में नहीं भूलोगे। अब बात करते हैं क्वेश्चन क्या है कि एक विलयन लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है तो विलयन का पीएच मान क्या होगा। तो सबसे पहली बात तो मुझे पता चल गया कि ये क्षार है और क्षार जो होते हैं उनका मान पीएच मान कितना होता है, तो क्षार जितने भी होते हैं उनका potential, potential of hydrogen, pH की ये फुल फॉर्म आपसे पूछी जाए तो क्या बताओगे, potential of hydrogen, potential of hydrogen, ये पीएच की फुल फॉर्म होती है। इससे हम अम्ल और क्षार का पता लगाते हैं। तो देखो यदि पीएच मान सात से ज्यादा है, सात से लेकर चौदह के बीच में है, सात से ज्यादा है चौदह के और चौदह से कम है चौदह तक है, तो यह हमेशा क्या होते हैं, क्षार होते हैं। क्या होते हैं, क्षार। तो यहाँ पर आपको सात दिया तो ये तो हमारा उदासीन है, जिस पीएच मान उदासीन होगा। फाइव है तो अम्ल होगा, जिसका फाइव पीएच मान होगा वो क्या होगा, अम्ल होगा। एक होगा वो भी अम्ल होगा। अब बात यहाँ पर ऐसा कोई मान भी नहीं दिया था, तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई मान नहीं है जो लाल लिटमस पेपर को नीला कर दे, यानी क्षार हो यहाँ पर, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अच्छा क्वेश्चन था और ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार्ल्स के नियम गैसों के किन दो गुणों के मध्य संबंध स्थापित करता है? इस क्वेश्चन का भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा। वो दो क्वेश्चन, तीसरा ये क्वेश्चन, तीनों का जो सबसे अच्छा सबसे राइट आंसर देगा उसका नाम हम कल की वीडियो में लेकर आएंगे, ठीक है। तो चार्ल्स का नियम, चार्ल्स का नियम गैसों के किन दो गुणों के मध्य संबंध स्थापित करता है? ताप एवं दाब, दाब एवं आयतन, आयतन एवं ताप, आयतन एवं गैस, किसका, किसके बीच का संबंध है? तो ये आपको आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही अच्छी तरीके से आपको समझाएंगे। इससे जो भी पॉइंट बनेंगे चार्ल्स के नियम से वो सभी पॉइंट आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, बहुत ही बेहतरीन पॉइंट मिलेंगे, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी होंगे। तो लास्ट तक हमारे साथ आप लोग बने रहे, हमने आशा करती हूँ, और इसके लिए आपको बहुत thank you जो लास्ट तक हमारे साथ आप लोग बने रहे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे और भी स्टूडेंट्स यहाँ पर जुड़ सके। इस चैनल को थोड़ा सपोर्ट कीजिए जिससे यहाँ पर लाइव क्लास आपकी जल्द से जल्द स्टार्ट हो सके। जितनी ज़्यादा हो आप लोग थोड़ा शेयर कर दिया करो जिससे हमारा भी मन लगता रहे, हम आपके लिए लगातार वीडियो बनाते रहे और हमारी लाइव क्लास भी जल्द से जल्द स्टार्ट हो जाए, जिससे आपको भी पढ़ने में अच्छा लगे और हमें भी पढ़ाने में थोड़ा अच्छा लगता है, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी आज की कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़्यादा से ज़्यादा बताना, और अभी तक आपने वीडियो को लाइक ना किया हो तो प्लीज़ एक बार कर जरूर करना, ठीक है। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया तो कर लीजिएगा, जिससे हम जो भी वीडियो डालें आपके पास तुरंत हमारा नोटिफिकेशन पहुंचता रहेगा। तो okay, thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम, ऑल the best.